आज का मोटिवेशन है साथियों, जिंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों ने अक्सर देखा होगा कि यार सारी दिक्कतें मेरे साथ ही क्यों आती हैं, है ना। हम में से कईयों का यह एटीट्यूड होता है कि यार ये सारी परेशानियां मेरे साथ ही क्यों आई। इसके पीछे बहुत बड़ा तर्क है साथियों, परेशानियां भी उसी के साथ आती हैं जिसको ईश्वर ये जान लेता है कि यार ये झटका झेल लेगा। एक छोटे मोटे आदमी के साथ परेशानियां नहीं आती जिसको पता है कि यार ये तो पहले ही मेरे रहमो करम पे जी रहा है, तो इसको क्यों ही परेशानियां देनी है ना। तो परेशानियां किस पे आती हैं? जिसके बारे में यह कहा जाता है कि हाँ ये झेल सकता है, इसमें वो पावर है कि ये झटका झेल जाएगा। आगे बात समझ में। दर्द सबके एक से हैं मगर हौसले सबके अलग अलग होते हैं। कोई हताश होके बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है। आप में से बहुत सारे विद्यार्थी शायद इस बात से मतलब वास्ता ना रखें, लेकिन एक छोटी सी बात का कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा यस और नो में। आपके घर में, आपके घर में आप दो भाई बहन, तीन भाई बहन, जितने भी भाई बहन हों, उनमें से क्या सभी को घर में काम घर वाले बराबर बताते हैं या कम ज्यादा बताते हैं? कभी नोटिस करिएगा कि घर वाले आप में से किसी एक को, हो सकता है वो आप हो, आपका छोटा भाई, आपकी बड़ी बहन, कोई भी हो सकता है, आपकी तुलना में उनको काम ज्यादा बताए जाते हैं करने के लिए। मार्केट से ये ले आना, अगर आवाज भी दी तो उस बच्चे को आवाज दी कि बेटा जाओ ये पानी पिला दो, ये चाय किसी को पकड़ा दो, कुछ ऐसा फील किया है आप लोगों ने? ये एकदम छोटे से लेवल पर एग्जाम्पल बता रहा हूं। कभी भी हमारे घर में, किसी के भी घर में जब मां-बाप काम बताते हैं ना किसी को, तो मां-बाप काम बताते समय ये नहीं देखते कि भाई ये बराबर काम करना चाहिए दूसरे के साथ साथ, नहीं, उनके मन में किसी एक का नाम सेट हो रखा है, उसी को बार-बार बुलाते हैं कि बेटा आना ये जरा कर देना, बेटा आना ये जरा कर देना। होता है आप लोगों के साथ में? अगर ऐसा है तो इसके पीछे थोड़ा सा लॉजिक लगाइएगा, और वो लॉजिक क्या है? हमारे पेरेंट्स के लिए जिस प्रकार से हम लोग, देखिए हम लोगों ने एक चीज तो अपने संस्कारों में सीख ली है कि माँ बापों के लिए, माँ बाप हमारे लिए ईश्वर का अवतार हैं, क्योंकि भगवान खुद नहीं आ सकता था तो उन्होंने माँ बाप बना के भेजे ताकि वो हमारे ऊपर ईश्वर रूपी कृपा बनाए रखें। लेकिन ऐसी स्थिति में हमारे माँ बाप भी बच्चों में भी किसी एक को काम ज्यादा बता रहे हैं। इसका मतलब क्या है? आपके पोटेंशियल को पेरेंट्स ने पहचान रखा है, इसलिए आपको कुछ काम एक्स्ट्रा बताए जा रहे हैं। एग्जैक्टली ईश्वर भी यही करता है। ईश्वर की अगर आप सब संतानें हैं तो ऐसी स्थिति में वो किसी एक के साथ ज्यादा, किसी एक के साथ कम जो व्यवहार करता है, उसके पीछे का लॉजिक भी कहीं ना कहीं ऐसा ही होगा। ऐसा आप एक परसेप्शन क्रिएट कर सकते हैं और अपने संघर्ष को बहुत अच्छे से काट सकते हैं।